हेर टाइप के हिसाब से हेर ड्रायर का सेलेक्शन कैसे करें हेर ड्रायर ना सिर्फ हेर स्ट्राय करने के लिए यूज़ किये जाते हैं बलकि ये वक्त के साथ साथ एक हेर स्टाइलिंग टूल भी बन गए हैं कुछ टाइम पहले तक जहां इनका यूज़ से फीमेल्स तक लिमिटड था वहीं ये आप मेल्स में भी हेर स्टाइलिंग के लिए काफी इस्तिमाल किये जाते हैं पर कॉन साथ धियर ड्रायर आपके लिए बैस रहेगा ये आप कैसे पता करेंगे चलिए हम बताते हैं ये वीडियो इलेक्रोनिक्स फो यूने टेक्नोलोजी से जुड़े डिसीजन को आसान करने के लिए बनाया है ये वीडियो ना ही किसी कंपनी से स्पॉंसर्ड है और ना ही इन्फ्यूइंस्ट इलेक्रोनिक रॉक्स इनिशियटिव में बना हर वीडियो कंजूमर अप्लाइंसे इंडस्ट्री के लिक्सपर्ट के साथ की कई रिसर्च से बनाया सबसे बेले बात करते हैं हेर ड्रायर ट्राइप्स के बारे में ये आपको मार्केट में जरन memberंar ग्ली है ने कि रिसरटे और पतले ऐसे अगर आपका हेर टाइप शौट और थिन है तो आपको ऑनिन हेर राय्यर में इन्वेस्ट करना चाहिए कर्रीज यु से हेर्ज की डैमेज होने का रिस्क ता रिस्क बिलकुल मिनिमम हो जाता है आपको जादा देर तक इन्हें operate करने के ज़रूरत नहीं पड़ती ये market में normally रुपीज 1,000 की starting prices से आपको easily मिल जाएंगे अब बात करते हैं लंबे और पत्ते यानि long और thin hair के बारे में ceramic based hair dryers पतले और short hairs के साथ साथ लंबे और पतले hairs के लिए भी एक अच्छा option है ये heat को evenly distribute करते हैं जिससे hairs easily और evenly dry होते हैं अगर आप hair dryers regularly use करते हैं तो भी ये एक अच्छा option प्रूव हो सकते हैं ये market में normally रुपी 7,99 की starting prices से आपको easily मिल जाएंगे अब एक नज़र डालते हैं hair dryers for thick और curly hairs के लिए अगर आपके hairs thick और curly category में आते हैं तो termaline based hair dryers best हैं termaline coating hair dryer की heating intensity को increase कर देता है जिसकी वज़े से thick और curly hairs easily dry और style किया जा सकते हैं termaline coating की एक खास बात ये है कि आप इन्हें काफी देर तक बिना बंद कि ये use कर सकते हैं हम इने daily use के लिए recommend नहीं करेंगे क्योंकि ये काफी powerful होते हैं और daily use से hairs को damage भी कर सकते हैं market में ये normally rupees 2500 की starting prices पे available हैं अब बात करते हैं everyday use के लिए best hair dryers के बारे में अगर आप regular hair dryers use करते हैं तो हम ceramic hair dryers recommend करेंगे बाकी hair dryers के मुकाबले ये electricity तो कम consume करते ही हैं साथ-साथ hairs पे heat flow को evenly distribute भी करते हैं everyday hair styling के लिए ये एक अच्छा option है क्योंकि इन में hair damage का risk काफी minimum होता है अब बात करते हैं उन hair dryers के बारे में जो आपको special occasions के लिए बालों को style करने के लिए help करेंगे अगर आप किसी special occasion के लिए hairstyle करना चाहते हैं तो promuline hair dryers सबसे अच्छ option होंगे ये काफी powerful होते हैं और सबसे ज़्यादा electricity यूज करते हैं और hairs को easily style करने में आपकी help कर सकते हैं कुछ और खास features जो आपको hair dryers में invest करते वक्त ध्यान रखने चाहिए सबसे बहले बात करते हैं heat control setting आजकल कई brands hair dryers में heat adjustment options equip करके दे रहे हैं ये future आपको hair styling करने में काफी help कर सकता है power cord experts recommend करते हैं कि hair dryer का power cord length कम से कम 4-5 feet हो ताकि आप freely इनका use कर सके Electronics for You किसले 50 सालों से technology magazines, websites और events करता रहा है लेकिन अब इन videos के थुरू हम technology से related decisions को सबके लिए असान बना चाहते हैं like, share और comment करना ना भूले